असलाम लेकूम, वेलकम टो ये शायना चैनल दो इंग्रीडियन्स से मैं 15 दिन के चैलेंज का फेस बैक बनाने वाली हूँ इसको लगाने से आपके स्पोर्ट्स और ब्लाक हेट्स सारे खैब हो जाएंगे और इसका कोई साइड अपक नहीं है चलो शुरू करते हैं, ये चैने की दल का अटा है, जिसको मैंने पाउडर बना लिया है इसको भिगा शुका कर पिसाना नहीं है इसको जैसे आप शौप में से लेते हैं इसको अप पैॉडर बना कर आद पाूडर ब्लेना बाहर का ready ultimate आटा मत लेना घर पर ही बनाना एक बाल लेंगे उसमें 1 टेबल स्पून जितना चने आटा एट करेंगे, पाउडर, एक टेपरिस्पून चाने की दाल काटा एक बोल में मैंने ले लिया है, अब इसमें मैं आट करूंगी, देट टेपरिस्पून दूद, अगर आपके पास दूद के उपर जो मलाई है, पहले वो मलाई इस पाउडर में आट करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना, आप इसको सूपने के बाद उसको मैंने जैसे मसाज करके, धलके से मसाज करके इसको रब करना है, और उसके बाद धंडे पाने से लेना है, ध्यान रहे, दूद के उपर जो मलाई जमती है, वो मलाई कंपलसरी रहा तो दालना, नहीं रहा तो कोई बात नहीं, अब इसको ल लगाना, फेस पर, नेक पर, सब लगाना, इस तरह जुंतली लगाने के बाद इसको 20-30 मिनित तक हम फैन में फेस को अच्छे से सुका लेंगे, सुखाने के बाद मैं इसको रीमू करने का तरीखा बताती हैं देगे 20-30 मिनिट के बाद हमारा फेस बैक किस तरह से ड्राइ हो गया है अब इसके उपर हम थोड़ा थोड़ा पानी स्प्रिंकल करेंगे और इसको clockwise और anti-clockwise यानिकि राइट सेट और लेप सेट घुमाते हुए मसाज करेंगे वीच वीच में थोड़ा थोड़ा पानी स्प्रिंकल करके इसको अच्छे से मसाज करेंगे मसाज करने के टैनी आप देख सकते हैं रिजल्ट इस फेस पैक का इसमें कोई साइड आफिक नहीं है यह बहुत असरदार है आपके ब्लाक स्पॉट्स ब्लाक हेड्स सारे रिमूव हो जाएंगे गायब हो जाएंगे दिखिए इसे तरह clockwise और anti-clockwise मसाज करके इसको सारा पैक निकलने के बाद थंडे पानी से हम इसको वाश कर लेंगे थंडे पानी से दोने के बाद एक clean cotton कपड़े से आप इसको पॉइप कर लेना पोच लेना आप देख सकते हैं इसका result कितना glow आया है यह अगर आपको ज्यादा dark dark spots है तो इसको one month यूज करना डेली यूज करना इसका इसको stop मत करना डेली यूज करने से इसका result अच्छे से आता है लाइक शेव सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करना और कमीड़ोट हो तो मेरे description box चेक कर लेना आपको य्यू झाया है वाधी आपको आपके यूज करता है तो इसका जाया है